Hello everyone, good morning सभी को। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए लेक्चर में। तो यूनिट नाइन यानी कि Geographical Techniques या प्रैक्टिकल Geography का हमारा ये नेक्स्ट सब टॉपिक स्टार्ट हो चुका है, Remote Sensing, GIS and GPS। जल्दी से सभी लाइव आ जाइए और मुझे फटाफट बताइए कि आप सभी तक मेरी ऑडियो वीडियो आ रही है clear. Good morning, good morning सभी को, गुड मॉर्निंग। ऑडियो वीडियो सभी तक क्लियर है? बिना देरी किए सबके सब लाइव आइए फटाफट और फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि हम जल्द से जल्द क्लास को शुरू करें। ये क्लासेस आपके लिए 2023 में जो एग्ज़ाम होने वाला है UGC NET-JRF का, इसके लिए बहुत हेल्पफुल है। हमने यूनिट नाइन को कंप्लीट डिस्कस करने का प्रॉमिस किया है, अगर आप इसी तरीके से क्लास में मेंटेन रहेंगे, ठीक है। और इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट भी आप यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। उम्मीद है कि आप फटाफट से इसको शेयर कर देंगे। ये क्लासेस हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में रहेंगी। पीडीएफ नोट्स आपको टेलीग्राम पर इसके मिल जाएंगे फ्री एकदम, उसके लिए आपको कोई भी फीस नहीं देनी है, ठीक है। न सिर्फ आपको ये UGC NET-JRF में हेल्प करेंगे, बल्कि जितने भी टीचिंग एग्जाम होते हैं जहां पर प्रैक्टिकल Geography से सवाल पूछे जाते हैं वहां पर ये आपको हेल्प करने वाली है। इससे पहले हमने कार्टोग्राफी कवर कर लिया है और आपने अगर कार्टोग्राफी के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा। और साथ-साथ Remote Sensing GIS की इस अब सीरीज़ को भी हम कवर करेंगे, ठीक है। तो आज से हमारा ये Remote Sensing GIS शुरू होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता देते हैं कि हमने ब्रह्मास्त्र बैच शुरू किया है पंद्रह नवंबर से, जो कि 2023 में एग्ज़ाम के लिए टारगेट किया गया है। अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। बाकी Lakshya Batch है, Manjil 35 plus Batch है, बाकी और रिकॉर्डेड बैच है। इनमें से किसी भी बैच को आपको अगर ज्वाइन करना है, आपको कुछ पूछना है इनसे रिलेटेड, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और डायरेक्टली अगर ज्वाइन करना है तो आप मेथड वन से या मेथड टू से ज्वाइन कर सकते हैं। इनके बारे में जो डिटेल्स हैं, क्या-क्या इन कोर्सेज में मिलने वाला है, वो आपको वीडियोस बना करके दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर देख लीजिएगा कि इन कोर्सेज में क्या-क्या अवेलेबल है, क्या आपके लिए हेल्पफुल भी रहेंगे या नहीं रहेंगे, वो सारी चीज़ आप देख लीजिएगा।
ठीक है। और ये जो प्लेलिस्ट है यूनिट 9 की, ये आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो इन सभी क्लासेस को आप सीक्वेंस में देखिए, ठीक। हाँ बिल्कुल, एग्जाम की डेट तो आएगी ही, ऑब्वियस सी बात है, एग्जाम की डेट तो आना निर्धारित ही है, लेकिन आपको अपना सिलेबस तो कंप्लीट करना ही है ना। यस और नो? मान लीजिए कि आप 2 महीने पहले प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं, तो क्या आप प्रिपरेशन नहीं करेंगे? अब तो एग्जाम की डेट आ गई, अब सिलेबस हम पढ़ेंगे नहीं, अब तो हम सीधे पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे। एग्जाम को आने दो, अपनी प्रिपरेशन करो, वो जब आएगा तब आएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए, ये आपका टेलीग्राम चैनल है जो कि फ्री टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पर आपको क्लासेस के लिंक, क्लास से रिलेटेड अपडेट, जो भी फ्री क्लासेस होती हैं, और इसके अलावा जो पीडीएफ फाइल्स होती हैं, क्लास नोट्स होते हैं फ्री, वो आपको मिल जाते हैं। तो आप इससे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। ये आपका Remote Sensing जीआईएस का सिलेबस है। अब इसमें इन्होंने देखिए क्या किया हुआ है। अब तीन मेन चीज़ें आपको Remote Sensing जीआईएस में पढ़नी है। पहला है Remote Sensing, जीआईएस और जीपीएस। सबसे पहले पढ़ा जाता है Remote Sensing. Remote Sensing जब आप पढ़ेंगे, जब समझेंगे इसमें क्या-क्या प्रोसेस होती हैं, इसमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, उनको किस सीक्वेंस में पढ़ना है, जब आप इसे पढ़ेंगे, समझेंगे, तब आपको समझ में आएगा जीआईएस। जीआईएस कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, ये एक दो लेक्चर में कवर होता है, लेकिन ये Remote Sensing के बाद पढ़ा जाता है। और जब आप जीआईएस पढ़ लेंगे तो लास्ट में एक लेक्चर में होता है जीपीएस। ये सही क्रम होता है। लेकिन इन्होंने क्या किया हुआ है देखिए, सिलेबस में ही सबसे पहले जीआईएस लिखा है, उसके बाद लिखा है बेसिक्स ऑफ Remote Sensing, और फिर उसके बाद लास्ट में लिखा है जीपीएस। तो ये थोड़ा सा गलत तरीका है। अब जो शुरुआत में स्टूडेंट आता है वो तो सोचेगा कि हमें इसी सीक्वेंस में पढ़ना होगा, और जीआईएस पढ़ते हुए, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम पढ़ते हुए बीच-बीच में ऐसी टर्मिनोलॉजी आएंगी जो आपको समस्या करेंगी, जो परेशान करेंगी। Resolution से रिलेटेड कुछ टर्म यहाँ पर आएंगे, है ना, सेंसर से रिलेटेड कुछ टर्म्स आएंगे, स्पेक्ट्रम से संबंधित कुछ टर्म्स आएंगे, फिर वो आपको परेशान करेंगे। तो इसलिए सही तरीका ये होता है कि आप पहले आप Remote Sensing को समझिए कि ये क्या होता है। तो आज हम यही काम करने वाले हैं। हम Remote Sensing से शुरू करेंगे, फिर उसके बाद जितने भी लेक्चर में Remote Sensing कवर होगा, फिर हम जीआईएस पढ़ेंगे और फिर उसके बाद हम जीपीएस को पढ़ने वाले हैं। ये हमारा सही क्रम होने वाला है। अब सबसे पहले देखिए, ये ध्यान दीजिए कि आपको एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है और उस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है जिसमें केवल बेसिक्स पूछा जाएगा। लिखा हुआ है उन्होंने साफ-साफ कि आपको नासा में, इसरो में नहीं जाना है, ठीक है, आपको बेसिक बातें पता होनी चाहिए। Basics of remote sensing. Remote sensing क्या होती है इसको समझेंगे और इसकी बेसिक बातें। अब ये बेसिक बातें का क्या मतलब है कि आपको बेसिक बेसिक जानकारी होनी चाहिए Electromagnetic Spectrum की, आपको बेसिक जानकारी सेंसर्स की होनी चाहिए, प्लेटफॉर्म्स की, Resolution की और Resolution के Types की। बेसिक जानकारी, बहुत डिटेल में, डेप्थ में नहीं। Elements of air photograph, satellite image, basic basic जानकारी, Satellite Image का इंटरप्रिटेशन कैसे होता है, photogrammetry क्या होती है, ये सब, ठीक है। साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है बेसिक्स ऑफ Remote Sensing, ठीक। फिर इसके बाद आता है types of aerial photograph, Remote Sensing का ही ये टॉपिक है। डिजिटल इमेज प्रोसेसिंग क्या है, कैसे डेवलपमेंट हुआ है Remote Sensing टेक्नोलॉजी और बिग डाटा शेयरिंग का, इसका एप्लीकेशन क्या है नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट में इंडिया में, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला जो पोर्शन है ये जीपीएस का है, और सॉरी जीआईएस का है, देख सकते हैं आप। और फिर इसके बाद आता है जीपीएस, ठीक। इसके अलावा अब हम सबसे पहले शुरू करेंगे बेसिक्स ऑफ Remote Sensing, ठीक ठीक है। तो बेसिक्स ऑफ Remote Sensing हम शुरू करते हैं। चलिए, यहाँ पर दो शब्द हैं। किसी भी टॉपिक को समझने से पहले आप उसके जो टाइटल है उसका जो ये यहाँ पर नाम लिखा रहता है कि क्या ये टॉपिक है क्या, उस टाइटल को समझिए पहले। रिमोट और सेंसिंग, सुदूर संवेदन, ठीक है, सुदूर संवेदन। रिमोट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज, ऐसा कोई फिनोमिना जो आपके डायरेक्टली फिजिकल कांटेक्ट में नहीं है, आपसे दूर है, ठीक है। जैसे आप मान लीजिए यहाँ पर खड़े हैं, ये फील्ड है और फील्ड में ऑब्जर्वेशन करने गए हैं और आपने यहाँ का टेम्परेचर मेजरमेंट करना है, एयर प्रेशर मेजरमेंट करना है, तो आप डायरेक्टली उस फील्ड में गए हैं, फील्ड में जाके ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, या फिर आप उसको अपने सेंसर्स के थ्रू महसूस नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हम उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर पा रहे हैं, तो ये Remote Sensing है, ठीक है। जैसे सैटेलाइट्स, जैसे यहाँ पर हम जब सैटेलाइट्स की बात करेंगे तो सैटेलाइट के बारे में जानकारी देंगे। जैसे देखिए, ये हमारा अर्थ का सरफेस है। अर्थ के सरफेस की जानकारी हमें कैसे मिल जाती है? बहुत ऊंचाई पर हमने कुछ अलग-अलग सैटेलाइट्स को लॉन्च किया हुआ है। अब ये सैटेलाइट क्या होती है, सेंसर क्या होते हैं, वो हम समझेंगे। सैटेलाइट में एक सेंसर लगा होता है, जैसे हमारी आँखें सेंसर हैं, किसी चीज़ को देख के हम समझ जाते हैं कि ये इसका कलर क्या है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, ये रफ है या फिर ये स्मूथ है, उसका स्ट्रक्चर समझ जाते हैं।
तो ये हमारे आंखें सेंसर हैं, हमारी स्किन सेंसर है, हमारी नोज सेंसर है, टेस्ट के लिए जीभ हमारी सेंसर है। तो ऐसे ही सेंसर हमने सैटेलाइट में भी लगाए होते हैं, जो सरफेस की, अर्थ सरफेस की जानकारी हमें देते हैं। और आप देखिए कि कितना डिस्टेंस है इनके बीच में। ये तो डायग्राम के लिए बहुत पास पास दिखाया जा रहा है, लेकिन असल में ये कई सौ किलोमीटर डिस्टेंस होता है। तो इतने डिस्टेंस होने के बावजूद भी ये जानकारी को कलेक्ट करते हैं ये सेंसर, और ये जानकारी हमें ये वापस देते हैं। फिर इनसे अलग-अलग तरीके से इनको काम में लिया जाता है, इनको कार्टोग्राफी में काम में लिया जाता है, इनको आ, कोई शहर का प्लान बनाना है, मैनेजमेंट का कोई काम है, रिसोर्सेस के लिए, कम्युनिकेशन के लिए, अलग-अलग तरीकों से इन डाटा को काम में लिया जाता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि रिमोट है, रिमोट मतलब बहुत दूर है, डायरेक्टली फिजिकल कांटेक्ट में नहीं है। रिमोट होने के बावजूद भी इस सरफेस की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया जा रहा है, इसे कहा जाएगा Remote Sensing. दूर इस सरफेस की, दूर इस सरफेस की इंफॉर्मेशन को सेंस कर रहे हैं, इसी को Remote Sensing कहते हैं। Remote sensing is the technique of deriving of information about object on the earth surface without physical coming into contact with them. ठीक है, वही बात जो मैंने आपको भी बताई थी। Remote Sensing एक ऐसी तकनीक है जिसमें अर्थ सरफेस के किसी भी ऑब्जेक्ट के बारे में बिना उसके फिजिकल कांटेक्ट में आए उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना होता है Remote Sensing. इसी प्रक्रिया को हमें समझना है कि ये कैसे होता है और बेसिक बेसिक बातें देखनी है। ठीक है, ये जो डेफिनेशन है ये NRSA national remote sensing agency के द्वारा 1995 के द्वारा दी गई है, इसको आप ध्यान रखेंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को। हमारा जो हमारी जो space एजेंसीज हैं वो किस तरीके से उनकी हायरार्की क्या है वो इस चार्ट में समझाई गई है। वैसे हम इस चार्ट को बाद में देखेंगे, लेकिन यहाँ पर एनआरएससी का, एनआरएसए का नाम आया था इसलिए मैंने इसको लगा दिया है। जैसे आपने department of space, prime minister, सभी जो एजेंसीज हैं space से रिलेटेड जो काम करती हैं, स्टडीज़ करती हैं, वो सब अंततः प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करेंगी। space कमीशन एक बना हुआ है, जैसे बाकी और अलग-अलग कमीशन होते हैं, और space कमीशन के नीचे है department of space. Department of space में देखिए एक महत्वपूर्ण यहाँ पर संस्था है इसरो, और इसरो के अंदर ये अलग-अलग सेंटर्स हैं। तो इन्हीं में से एक सेंटर है NRSC, national remote sensing centre. ये वो सेंटर है जो डाटा को कलेक्ट करता है। जैसे देखिए ये अर्थ सरफेस का डाटा एक सेंसर रिकॉर्ड कर रहा है, रिकॉर्ड करने के बाद उसको वापस से भेजा जा रहा है अर्थ के सरफेस तक। कोई ना कोई रिसीव करने के लिए होना चाहिए। तो रिसीव करता कौन रिसीव करता है डाटा? एनआरएससी। तो इसका अलग, इन सभी संस्थाओं का, इन सभी सेंटर्स का अलग-अलग काम है। ये अलग-अलग यूनिट्स हैं किसकी? इसरो की।
V S S C, L P S C, S D R S C, है ना, ये यू आर एस सी, अलग अलग ये सेंटर्स हैं इसरो के, तो जिनमें से सबका अलग अलग काम है, कोई कुछ काम करता है, कोई कुछ काम करता है। वैसे एन आर एस सी का काम है डाटा को रिसीव करना, जो डाटा हमें रिमोट सेंसर से मिल रहा है। ठीक, अब यहाँ पर सबसे पहले हम कुछ शब्दों के बीच में अंतर समझ लेते हैं, वरना आगे कंफ्यूजन होगा। Remote sensing, GIS, remote sensor और जीपीएस, ये चार शब्द हैं, इनको आप समझिए। ये चार शब्दों का मतलब अलग-अलग होता है, एक शब्द नहीं है, ये अलग-अलग है। जैसे ये जो Remote Sensing है ये प्रोसेस है, ये एक प्रोसेस है। प्रोसेस का मतलब ये है कि जिसमें ये डाटा आप देख रहे हैं इसमें एनर्जी एमिट हो रही है सूर्य से। अब ये एनर्जी दो तरीकों से हो सकती है, नेचुरल हो सकती है, ये आर्टिफिशियल हो सकती है, प्राकृतिक और कृत्रिम हो सकती है। यहाँ पर तो एनर्जी का सोर्स क्या है, नेचुरल, सूर्य। अब ये एनर्जी अर्थ के सरफेस से टकराई, टकराने के बाद ये रिफ्लेक्ट हुई है, इसको रिफ्लेक्शन कहते हैं कि एनर्जी टकरा के और वापस जाना, ये रिफ्लेक्शन कहलाता है। रिफ्लेक्ट होकर इस एनर्जी को सेंसर के द्वारा रिकॉर्ड किया गया है। जैसे जब सूर्य की ऊर्जा किसी दीवार से टकराती है तो टकराने के बाद हमारी आंखों तक जाएगी, तब हम उसको देख पाते हैं। अगर एनर्जी टकरा के वापस नहीं आए, उसमें ही समाहित हो जाए, तो वो चीज़ हमें नहीं दिखाई देगी। कोई भी चीज़ हमें तब दिखाई देती है जब ऊर्जा किसी ऑब्जेक्ट से टकरा के और वापस आए। तो जो वापस आने वाली ऊर्जा है इसे कहते हैं रिफ्लेक्शन। ये हमारी आंखों तक या फिर इस सेंसर तक पहुंचेगी, तब जाके वो इसको रिकॉर्ड कर पाता है या फिर हम देख पाते हैं। ठीक है, तो इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को जिसमें ये सेंसर इस ऑब्जेक्ट के डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं है, दूर है बहुत, फिर भी ये एनर्जी को रिकॉर्ड कर रहा है, फिर भी इसकी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर पा रहा है, इस प्रोसेस को कहते हैं Remote Sensing. ये क्या है? ये प्रोसेस है, एक प्रोसेस, सिंपल प्रोसेस। ऑब्जेक्ट बहुत दूर है लेकिन फिर भी इसकी डाटा कलेक्ट किया जा रहा है। दूसरा शब्द होता है जीआईएस, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, भौगोलिक सूचना प्रणाली, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम इसे कहते हैं। सिस्टम शब्द से सामान्य सी बात है, सिस्टम हमें, सिस्टम में कई सारे अलग-अलग कंपोनेंट्स होते हैं, अलग-अलग तत्व होते हैं जिनसे वो मिलकर के बना होता है। जैसे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है, जैसे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, तो वैसे ही सिस्टम शब्द का मतलब होता है कि अलग-अलग कई सारे कंपोनेंट्स हैं जो एक दूसरे को मदद कर रहे हैं, एक दूसरे की वजह से चल रहे हैं और मिला-जुला करके पूरा एक कोई काम कंप्लीट हो रहा है, इसे सिस्टम कहते हैं।
सिस्टम में कोई एक चीज़ नहीं होती है। जब भी सिस्टम शब्द आए इसका मतलब है कई सारे उसके अलग-अलग तत्व हैं। तो जीआईएस का मतलब है कि डाटा रिकॉर्ड करने से लेकर डाटा को ट्रांसमिट करने तक, फिर उसका अलग-अलग क्या-क्या यूज़ किया जाएगा, उसका इंटरप्रिटेशन होगा। अब ये इंटरप्रिटेशन ये मैन मेड इंटरप्रिटेशन हो सकता है या डिजिटल इंटरप्रिटेशन हो सकता है, फिर उसको अलग-अलग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये जो पूरा कंप्लीट सिस्टम है जिसमें डाटा के कलेक्शन से लेके और डाटा के आउटपुट तक पूरे सिस्टम को कहते हैं जीआईएस। ठीक है, इसमें डाटा का एनालिसिस भी होता है, उसको स्टोर करने की प्रक्रियाएं भी होती हैं, पूरा सिस्टम है। और उस पूरे सिस्टम का एक छोटा सा भाग है Remote Sensing. तो पहले हम इस प्रक्रिया को समझेंगे कि एक्चुअल में होती कैसे है ये प्रक्रिया, आगे की चीज़ें तो बाद में समझेंगे। ठीक है, तो ये जीआईएस है। रिमोट सेंसर और Remote Sensing में अंतर होता है। Remote Sensing एक प्रक्रिया है, ये प्रोसेस जो मैंने आपको अभी बताई, लेकिन रिमोट सेंसर मतलब संसूचक, ये एक डिवाइस होती है। जैसे हम किसी चीज़ को देख रहे हैं, मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और आप यहाँ पर खड़ी किसी चीज़ को, सपोज कि ये एक पेड़ है यहाँ पर, आप इसे देख पा रहे हैं। कैसे देख पा रहे हैं कि ऊर्जा आई, टकरा के आपकी आंखों तक चली गई। तो ये जो प्रक्रिया है इसे आप कहेंगे Remote Sensing. समझने के लिए कह सकते हैं कि Remote Sensing. लेकिन ये जो आपकी आंखें हैं जिनकी मदद से आप देख रहे हैं और दिमाग आपका प्रोसेस कर रहा है, तो ये जो आंखें हैं आपके पास, ये सेंसर है, ये वो डिवाइस है जिसकी मदद से आप ये प्रक्रिया कर पा रहे हैं। तो वैसे ही रिमोट सेंसर क्या होता है, ये डिवाइस होता है जिसकी मदद से ये प्रोसेस हो पाती है। और फाइनली होता है जीपीएस, ज्योग्राफिकल पोजिशनिंग सिस्टम। इसकी मदद से हम, ये एक पोजिशनिंग सिस्टम है कि किसी भी ऑब्जेक्ट का लैटिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल या उसके कोऑर्डिनेट्स हम पता कर पाएँ। हम इनको आगे समझेंगे। तो आज हमारा जो टारगेट है हमें ये समझना है कि Remote Sensing प्रक्रिया क्या होती है। आई होप कि आपको ये चार टर्मिनोलॉजी में अंतर स्पष्ट हो गया होगा। किसी को इनसे कोई समस्या यहाँ पर तक अभी बताइए फटाफट जल्दी से। बात क्लियर है सभी को? आगे बढ़ा जाए। इसके अलावा देखिए डाटा, अब यहाँ पर बार बार एक शब्द इस्तेमाल हो रहा है डाटा, ठीक है, डाटा, ओके। बस आप सभी ध्यान से सुनते जाइए। अभी जिस चीज़ का डिस्कशन हो रहा है बस उसी पर डिस्कशन कीजिए। क्या यहाँ पर अभी फॉर्म से रिलेटेड, एग्जाम डेट से रिलेटेड, या फिर एग्जाम होगा नहीं होगा, इससे रिलेटेड कोई डिस्कशन चल रहा है? यस और नो, आप मुझे खुद ही बताइए। आप सब समझदार हैं, छोटे बच्चे तो हैं नहीं आप। किससे रिलेटेड डिस्कशन चल रहा है?
ये क्लास थ्योरी क्लास है, इसमें पढ़ाया जा रहा है, ना कि डिस्कशन किया जा रहा है एग्जाम से रिलेटेड। हमारा सुबह उठकर क्या उद्देश्य होता है, क्लास में आने का क्या उद्देश्य है, ये पहले आपको स्पष्ट कर लेना चाहिए। फिर आप भटक जाते हैं और फिर परेशान होते रहते हैं, ये तो हमें समझ में नहीं आया, इसमें परेशानी हो गई। तो ना फोकस इस पर है, और जो आप पूछ रहे हैं फॉर्म से रिलेटेड वो मैं इसमें कुछ कहूँगा नहीं, क्योंकि मेरा तो टारगेट है कि मुझे पढ़ाना है। समझ रहे बात? तो जो उद्देश्य है उसको स्पष्ट करो पहले अपने दिमाग में, करना क्या है। क्या आपको मुझसे फॉर्म से रिलेटेड ही बात पूछनी है या फिर कहनी है? फिर आप परेशान होंगे, समझ रहे? अब देखो एक चीज़ यहाँ पर बार बार इस्तेमाल हो रही है कि ये डाटा कलेक्शन हो रहा है। ये डाटा है क्या? डाटा मतलब होता है कोई भी इंफॉर्मेशन। डाटा का मतलब सिंपल से जानकारी होता है। अब यहाँ पर हम जो चीज़ की इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब जिस सेंस में डाटा शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो आमतौर पर न्यूमेरिकल फॉर्म में है, नंबर्स के फॉर्म में है। ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखिए। ठीक, डाटा ये कलेक्ट किया जाता है थ्रू ऑब्जर्वेशन। हम ऑब्जर्व करते हैं किसी चीज़ को, और ये काफ़ी टेक्निकल सेंस में अगर बात करें तो ये डाटा क्वालिटेटिव भी हो सकता है, ये क्वांटिटेटिव भी हो सकता है। अब क्वालिटेटिव डाटा क्या है, क्वांटिटेटिव डाटा क्या है, कार्टोग्राफी में हमने डिस्कस किया है। अगर आपने कार्टोग्राफी की क्लास नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देखना। आप अगर सीक्वेंस में नहीं देखोगे तो फिर समस्या होगी। स्टूडेंट्स के साथ समस्या ये होती है, वो सोचते हैं कि बस हमें इतना सा करना पड़े, उसकी करना ही ना पड़े इससे ज़्यादा। आप अगर इतना करोगे तो अपने लिए, इतना करोगे अपने लिए, बिल्कुल नहीं करोगे अपने लिए, बहुत ज़्यादा कर लोगे अपने लिए, किसी का कुछ नहीं है इसमें। समझ रहे हो बात? सब जो कर रहे हो अपने लिए कर रहे हो। तो इसलिए जब आप अपने लिए कर रहे हो तो क्यों उसमें कंजूसी करनी है, बात बताइए। आप अपना फ्यूचर बना रहे हैं और उसमें भी कंजूसी, तो फिर तो कंजूसी वाला ही परिणाम मिलेगा। तो जब आप सीक्वेंस में सारी चीज़ करेंगे तब आपको सारी चीज़ समझ में आएगी, जो बीच बीच में टर्मिनोलॉजीज आती है। अब जो शुरू से कर रहे हैं उनको पता है। ठीक है, डाटा भी दो प्रकार का होता है, इन सीटू डाटा और remote sensing data. In situ data का मतलब होता है, जैसे आपने ये नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इस तरीके के टॉपिक पढ़े होंगे तो उस समय भी पढ़ा होगा इन सीटू और एक्स सीटू। इन सीटू का मतलब होता है कि आपको उस फील्ड में जाकर ही डाटा कलेक्शन करना होगा, उस फील्ड में जाकर ही। जैसे टेम्परेचर को अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो आप घर बैठे-बैठे नहीं कर सकते हो। आपसे कहा कि आप जाइए और उस एरिया का पर्टिकुलर एक्स वाई जेड कोई भी एरिया है उसका टेम्परेचर, एयर प्रेशर, ह्यूमिडिटी को मेजरमेंट करके आइए। ठीक है, तो क्या आप घर से बैठे-बैठे या लाइब्रेरी या लाइब्रेरी में या फिर जो अपनी प्रयोगशाला है उसमें बैठकर ये कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आपको जाना पड़ेगा फील्ड में और वहाँ पर अपने इंस्ट्रूमेंट को लेकर के उसका मेजरमेंट करना होगा। तो ये क्या है? ये इन सीटू डाटा है। ठीक है, जैसे इन सीटू कंजर्वेशन होता है कि आपको उसी मतलब जो वाइल्ड लाइफ है उनके एरिया में ही प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना होगा। उनका एरिया मतलब जो जंगल है, जो वन है, फॉरेस्ट एरिया है, वहीं पर उन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ये इन सीटू कंजर्वेशन है। और एक्स सीटू का मतलब है कि वो उनका हैबिटेट डिस्टर्ब, डिस्टर्ब हो सकता है, हो गया है, तो इनको उठाकर एक आर्टिफिशियल हैबिटेट प्रोवाइड करना। ये आर्टिफिशियल हैबिटेट क्या होता है? ये, ये जू, जू हो सका है, हो सकता है, बॉटनिकल गार्डन हो सकता है, तो वो अलग चीज़ है, लेकिन संबंधित इससे है, आप इन सीटू एक्स सीटू ऐसे समझ सकते हैं। दूसरा होता है remote sensing data. Remote sensing data का मतलब है कि ये रिमोटली, दूर से, बिना किसी फिजिकल कांटेक्ट में आए कलेक्ट किया जाता है, और यही वो डाटा है जो Remote Sensing प्रोसेस के लिए यूजफुल होता है। इन सीटू डाटा का तो कोई सेंस ही नहीं है कि हम Remote Sensing में इस्तेमाल करें, समझ रहे बात? तो हम Remote Sensing डाटा का इस्तेमाल करते हैं। अब Remote Sensing को अगर आपको समझना है तो इन सेवन प्रोसेस से होकर के गुजरना होगा, और अगर आप एक बार इन सेवन प्रोसेस को समझ गए तो फिर आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ये सात प्रक्रियाएं हैं। मैंने पहले भी इससे रिलेटेड एक लेक्चर अपलोड किया है जिसमें ये सात प्रोसेस कंप्लीट डिस्कस की गई हैं, ठीक है। तो अब इनको एक एक करके आराम आराम से धीरे धीरे, और जब आपने मास्टर वीडियो तो देखी होगी यूनिट नाइन की, नहीं देखी है तो देख लेना बाद में, उसमें मैंने शॉर्ट में डिस्कस किया था। अब हम हर एक चीज़ को थोड़ा रुक के आराम आराम से देखेंगे। ये सात प्रक्रियाएं हैं। सबसे पहले क्या होता है? रेडिएशन बाय एनर्जी सोर्स। अभी मैं समझाऊंगा कि इसका क्या मतलब है। दूसरी प्रक्रिया होती है interaction with the atmosphere, earth atmosphere. अब यहाँ पर विद द एटमॉस्फेयर का मतलब अर्थ का एटमॉस्फेयर है। सबसे पहले ऊर्जा का विकिरण होना जरूरी है। Remote Sensing की अगर प्रक्रिया हो रही है तो जब तक ऊर्जा नहीं है उसमें क्या इस्तेमाल हो रही है ऊर्जा? क्या अंधेरे में आप देख सकते हैं? नहीं देख सकते। क्यों नहीं देख सकते? क्योंकि उस समय पर ऊर्जा अवेलेबल नहीं है। आपको नेचुरल सोर्स, दिन में नेचुरल सोर्स होता है सूर्य, उसकी वजह से दिखाई देता है। रात में आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ एनर्जी हमारे पास है, बल्ब है, टॉर्च है, इनकी मदद से हम देख पाते हैं। ये भी ना हो तो हम नहीं देख पाएंगे, ठीक है। जब एनर्जी आएगी तो एनर्जी पृथ्वी के सरफेस तक आनी चाहिए। पृथ्वी का सरफेस से पहले पड़ता है पृथ्वी का एटमॉस्फेयर, तो ये एनर्जी सूर्य से आएगी, पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से पहले टकराएगी। तो पहली प्रोसेस ये है रेडिएशन, सूर्य से ऊर्जा का रेडिएशन। फिर उसके बाद एटमॉस्फेयर से इंटरेक्शन, पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से इसका, अ, अंतरक्रिया होगी। और जब पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से टकराएगा तो पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में क्या है? क्या पृथ्वी का एटमॉस्फेयर कुछ नहीं है? इसमें कुछ ना कुछ चीज़ें तो है ना, जैसे इसमें सी ओ टू है यानी कि गैसेज हैं, डस्ट पार्टिकल जिन्हें आप S P M suspended particulate matter कह सकते हैं, और यहाँ पर वाटर वेपर है, वैसे वो गैस का ही फॉर्म है लेकिन उसका स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, इसलिए हम उसको वाटर वेपर अलग कहते हैं।
ये कुछ चीज़ें हैं हमारे एटमॉस्फेयर में। तो क्या ये ऊर्जा जब पृथ्वी से टकरा रही है, पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से, इसमें कोई प्रक्रिया नहीं होगी? बिल्कुल होगी। इसमें कंडक्शन होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, रेडिएशन होगा, रिफ्लेक्शन होगा, स्कैटरिंग होगी, ये सारी प्रक्रियाएँ होंगी। तो यहाँ पर आपको वो चीज़ें समझने को मिलेंगी। फिर जब एटमॉस्फेयर से टकराने के बाद ऊर्जा का कुछ स्कैटरिंग हो गई, प्रकीर्णन, कुछ रिफ्लेक्शन हो गया, कुछ एब्जॉर्प्शन हो गया, जो बची हुई ऊर्जा है वो अर्थ के सरफेस से टकराएगी, अर्थ के ये सरफेस से टकराएगी, टकराने के बाद ये वापस जाएगी। जैसे ये ऊर्जा आई सूर्य से और पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से टकराई, फिर सरफेस से टकराई और फिर वापस जाएगी। ठीक है, तो जब ये वापस जाएगी तो फिर से एक बार एटमॉस्फेयर से इंटरेक्शन होगा और बची हुई फिर जो ऊर्जा है वो Remote Sensing के लिए अवेलेबल होगी। आप ये मत समझिएगा कि ये पृथ्वी से डायरेक्ट, सूर्य से डायरेक्ट ऊर्जा आ रही है और Remote Sensing, रिमोट सेंसर इसको सेंस कर लेगा, ऐसा नहीं होता है। समझ रहे हैं? जब तक ये ऊर्जा सरफेस से टकराकर, टकराने के बाद वापस नहीं आए, तब तक कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे लिए अवेलेबल नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हमें इस ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है जो सरफेस पर है, और इस ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी कौन लेकर आएगा? ये सूर्य से आने वाली ऊर्जा जब ये रिफ्लेक्ट होगी तो ये रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्टेड एनर्जी, ये जो रिफ्लेक्टेड एनर्जी है यही ऊर्जा हमारे लिए उसका नाम पता, उसकी जानकारी लेके आएगी। ये नाम पता जानकारी समझ रहे हैं मैं क्यों कह रहा हूँ, उसके बारे में डिटेल्स। जैसे हम यहाँ पर खड़े अगर हैं तो हमें ये दीवार दिखाई दे रही है, हमें कोई भी ऑब्जेक्ट है आपके आसपास जो दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि ऊर्जा उससे टकरा के हमारी आँखों तक आ रही है, तब हमें वो दिखाई दे रही है। तो ऐसे ही ये सेंसर इसको कैसे देख पाएगा जब ये ऊर्जा टकरा के इसके पास आएगा। तो रिफ्लेक्शन की प्रोसेस सबसे ज़रूरी होती है Remote Sensing की प्रक्रिया में। तो थर्ड प्रोसेस इसी में यही है, interaction of the energy with atmosphere again, क्योंकि ऊर्जा वापस जाएगी। फिर उसके बाद ये सेंसर इसको रिकॉर्ड करेगा, तब जाके ये रिकॉर्डिंग होगी। रिकॉर्डिंग होगी तो रिकॉर्ड करने के बाद क्या ये इसको अपने पास ही रख लेगा हमेशा? ऐसा तो नहीं है। सेंसर अगर इसको अपने अपने पास ही हमेशा रखेगा तो हम तक वो एनर्जी कैसे पहुंचेगी? तो ये एनर्जी फिर ट्रांसमिट की जाती है, इसको भेजा जाता है अर्थ के सरफेस तक वापस। ट्रांसमिशन होगा, रिसेप्शन होगा, प्रोसेसिंग होगी। ट्रांसमिशन रिसेप्शन आप इससे भी समझ सकते हैं। जैसे यार देखिए, ये तो रिफ्लेक्शन है, इसके बाद ये एनर्जी भेजी जा रही है वापस ग्राउंड सरफेस पर, ठीक है। तो ग्राउंड सरफेस पर जब ये ऊर्जा भेजी जाएगी तो इसको रिसीव करने के लिए कोई ना कोई स्टेशन होना चाहिए, इन्हीं को कहते हैं ग्राउंड रिसीविंग स्टेशन, जो कि एन आर एस सी के द्वारा ये काम किया जाता है।
ये इसको रिसीव कर लेंगे और फिर इसको प्रोसेस करेंगे और फिर आगे इसको अलग-अलग काम में लाएंगे, ठीक है। तो ट्रांसमिशन, रिसेप्शन, रिसीव करना और फिर प्रोसेस करना। जब प्रोसेसिंग की प्रक्रिया होगी, मिल जाएगा हमें, तब हम इसका अलग-अलग तरीके से इंटरप्रिटेशन करेंगे। जो ऊर्जा हमें मिली है उसमें इंफॉर्मेशन है इस सरफेस के बारे में, इस ऑब्जेक्ट के बारे में, उस इंफॉर्मेशन को हम इंटरप्रेट करेंगे, मतलब उसकी जानकारी को समझने का प्रयास करेंगे। तो हम दो तरीकों से समझ सकते हैं, या तो हम उसको विजुअली इमेज इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं या फिर हम डिजिटल इमेज इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। विजुअल का मतलब होता है कि हम देख कर ही समझ जाएं। अब जैसे एक्सपर्ट्स होते हैं उनको इंस्ट्रूमेंट की भी ज़्यादा एक हद तक ज़रूरत नहीं पड़ती, एक हद के बाद तो फिर सबको ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन एक्सपर्ट्स देख कर ही समझ जाते हैं कि ये सरफेस का डिटेल्स किस प्रकार की है, क्या है ये डिटेल, ठीक है। लेकिन हमारे देखने की भी एक लिमिट है, ठीक है, उस लिमिट के बाद हम और इन्फॉर्मेशन नहीं देख सकते, तो वहाँ पर काम आते हैं फिर कंप्यूटर, तो हम कंप्यूटर से भी प्रोसेसिंग कर सकते हैं। जब हमने अलग-अलग इन्फॉर्मेशन को क्लासीफाई कर लिया, समझ लिया, उसके बाद फिर फाइनली प्रोसेस आती है एप्लीकेशन की, और अलग-अलग तरीकों से हम उसको अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन के बहुत सारे अलग-अलग फिर तरीके होते हैं, अलग-अलग एरियाज में हम उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। एनआरएससी का मतलब होता है नेशनल Remote Sensing सेंटर, मैंने कई बार इसका नाम बोल दिया है, ठीक है, ध्यान से सुनिए, यहाँ पर लिखा भी है, ये देखिए, ठीक। चलिए, उम्मीद है आपको ये सात प्रोसेस समझ में आ गई होंगी। पहले एनर्जी के सोर्स को हम समझेंगे, फिर उसके इंटरेक्शन को, फिर वापस कैसे इंटरेक्ट करेगा ये एटमॉस्फेयर से, फिर सेंसर कैसे रिकॉर्ड करता है, ये सारी चीज़ प्रोसेस है, ठीक है। Good morning, good morning. किसी को यहाँ तक कोई समस्या, कोई दुविधा? और शेयर कीजिए देखिए क्लासेस को। बाकी बताइए फटाफट, समझ में आया या नहीं आया, क्लियर है? Okay, very good. अब मैं आपको एक चीज़ देखिए हल्की सी झलक दिखाता हूँ यहाँ पर, और फिर आप समझ जाएंगे। जब हम रिकॉर्डिंग बाय सेंसर समझने का प्रयास कर रहे होंगे, आपको लगता है कि हम अलग से इसको समझ जाएंगे, नहीं समझेंगे। क्यों? जब तक आपको ये नहीं पता कि ये Remote Sensing की प्रक्रिया में किस लेवल पे आएगा, किस क्रम में, तो आप नहीं समझोगे। जब हम सेंसर्स की बात करेंगे अभी तो हम समझ जाएंगे कि हाँ सेंसर ऐसे रिकॉर्ड कर रहा है, इस के इस प्रोसेस के बाद ये वाली प्रोसेस आती है। तो सेंसर समझने के बाद फिर हमें अलग से समझना होगा कि सेंसर क्या एक ही प्रकार का होगा। सेंसर अलग-अलग प्रकार के होते हैं। कुछ सेंसर में एक खास प्रकार की ऊर्जा को रिकॉर्ड करने की कैपेसिटी होती है, कुछ सेंसर में किसी खास प्रकार के सेंसर को रिकॉर्ड करने की कैपेसिटी होती है। सेंसर किस चीज़ पर रखे जाते हैं, क्या सेंसर अपने आप ही हवा में उड़ रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। सेंसर हमेशा देखिए जो है कि सैटेलाइट के ऊपर रखे होते हैं। अब सबने तो यही सुना होता है कि सैटेलाइट यहाँ से डाटा को भेज रही है, डाटा को रिकॉर्ड कर रही है। सैटेलाइट तो एक व्हीकल है, जैसे एरोप्लेन होता है। अब सैटेलाइट अलग-अलग ऊंचाई पर होता है, वो लो अर्थ ऑर्बिट होता है, वो मीडियम अर्थ ऑर्बिट होता है, वो हाई अर्थ ऑर्बिट होता है, मतलब बहुत ऊंचाई पे। उसको, उसके ऑर्बिट करने का तरीका भी अलग-अलग हो सकता है। ऑर्बिट का मतलब है रास्ता, ठीक है। ऑर्बिट मतलब जो ग्रह उपग्रह होते हैं उनका रास्ता होता है। तो ये पृथ्वी को ऑर्बिट इस तरीके से कर सकता है, ये इस तरीके से कर सकता है, जियो स्टेशनरी, सन सिंक्रोनस, अलग-अलग प्रकार के। फिर जब हम इसकी प्रोसेसिंग समझेंगे तो वहाँ पर भी अलग-अलग ऐसे ही नाम आएंगे, विजुअल इमेज इंटरप्रिटेशन और ये डिजिटल इमेज इंटरप्रिटेशन। सेंसर की बात करेंगे फिर उसमें भी अलग-अलग तरीके के सेंसर हैं। तो इन सात प्रोसेस को समझने के बाद ही आपको वो गुत्थी जो आपके दिमाग में है वो सॉल्व होगी, ठीक है। इसके बाद ये कुछ यहाँ पर फैक्ट्स लिखे हैं मैंने, इनको आप एक एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर यह बताया गया है कि Remote Sensing की जो ये प्रोसेस है, टेक्नोलॉजी है, ये किस तरीके से डेवलप हुई है, ठीक है। इनको आप एक एक बार ज़रूर देख लेना और कुछ खास हैं जिन पर मैं टिक लगा देता हूँ जिनको आपको पता होना चाहिए। जैसे 1800 में discovery of infrared by sir William Herschel, और इसके बाद ये 1839 में प्रैक्टिस ऑफ फोटोग्राफी स्टार्ट हुई, ठीक है। और इसके बाद 1850s 60s के समय पर फोटोग्राफ्स बाय बलून्स के द्वारा लिए गए। 1873 theory of electromagnetic energy developed by Maxwell, आगे पढ़ेंगे अभी, ठीक है। और याद रखिएगा एटीन, सॉरी, नाइनटीन टेन ट्वेंटी के बीच में वर्ल्ड वॉर वन हुआ था, आपको पता है, एरियल रिकनेसेंस का ये टाइम है। इसके अलावा 2030 के बीच में development and initial application of aerial photography and photogrammetry, कुछ चीज़ें जिन पर टिक लगा दिया, ये आपको स्पेसिफिक रूप से याद रखना है, ठीक है। और लैंडसैट का लॉन्च याद रखिएगा, ये टी रॉस एग्जाम में पूछा गया है हाल ही में, ठीक है। और लैंडसैट सी सेट का याद रखिएगा, लैंडसैट 4 है, स्पॉट है, और फिर इसके बाद ई आर एस ये 1 है, इसका याद रखिएगा, ठीक है। बाकी चीज़ें भी एक एक दो बार देख लेना। चलिए, तो अब हम सबसे पहली जो प्रोसेस है Remote Sensing की प्रक्रिया में, सोर्स ऑफ एनर्जी, इसको समझते हैं। पहला क्या प्रोसेस था? सोर्स ऑफ एनर्जी, क्योंकि Remote Sensing के लिए सबसे ज़रूरी पहले क्या है? एनर्जी का होना। अगर एनर्जी नहीं होगी तो ना रिफ्लेक्शन होगा, ना सेंसर उसको रिकॉर्ड करेगा।
तो सबसे पहले एनर्जी का होना ज़रूरी है, बिना एनर्जी के Remote Sensing नहीं होती। तो सोर्स ऑफ एनर्जी, हमारी पूरी पृथ्वी पर, पूरे सौरमंडल में ही एनर्जी का सबसे मेन सोर्स क्या है? सूर्य है। सूर्य हमारा सबसे मेन एनर्जी का सोर्स है और इसमें हम कहते हैं कि नेचुरल सोर्स ऑफ एनर्जी, प्राकृतिक है। ठीक है, तो पहले हम प्राकृतिक सोर्स के आधार पर समझने का प्रयास करेंगे, फिर उसके बाद आगे समझेंगे। सूर्य भी है, कुछ हम हमारे पास आर्टिफिशियल एनर्जी के सोर्सेज भी हैं जिनके आधार पर हमने अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी में आर्टिफिशियली भी Remote Sensing करना शुरू कर दिया है। जैसे सूर्य तो दिन में केवल इल्यूमिनेट होता है, दिन में केवल चमकता है, दिन इसके इसका जो एनर्जी हमें केवल दिन में ही प्रोवाइड होती है। तो रात में शुरू शुरू में Remote Sensing प्रोसेस अवेलेबल नहीं थी या पॉसिबल नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे हमने क्या सोचा, टेक्नोलॉजी बढ़ाई आगे, टेक्नोलॉजी में हमेशा इंप्रूवमेंट होता रहता है। तो फिर कुछ ऐसे सेंसर भी हमने डेवलप किए जो रात में भी डाटा को कलेक्ट कर सकते थे, डाटा को सेंस कर सकते हैं। तो आर्टिफिशियल एनर्जी का सोर्स भी अब हमारे पास अवेलेबल है Remote Sensing के लिए, और सूर्य तो है ही है, लेकिन इसकी लिमिटेशन है कि ये रात में ही इससे Remote Sensing प्रोसेस होती है। ठीक है, जब सूर्य से ऊर्जा निकलती है उसे रेडिएशन कहते हैं, और आर्टिफिशियल हमारे पास एनर्जी है जिससे एमिशन होता है। ठीक, जैसे मान लीजिए कि सूर्य है, सूर्य से एनर्जी रेडिएट होती है, वो सरफेस से टकराती है, फिर रिफ्लेक्ट होती है। ठीक, और कुछ सेंसर ऐसे हैं जो इनको रिकॉर्ड कर लेते हैं, लेकिन कुछ सेंसर ऐसे भी होते हैं जो एनर्जी को खुद से ही एमिट करते हैं और फिर रिफ्लेक्टेड एनर्जी को रिकॉर्ड करते हैं। ये एनर्जी जब किसी सेंसर से टकराए, मतलब एनर्जी खुद सेंसर से ही निकले और फिर वो ऑब्जेक्ट से टकराए और फिर इस रिफ्लेक्टेड एनर्जी को वही सेंसर रिकॉर्ड कर ले, ऐसे भी हमारे पास सेंसर हैं जो आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ एनर्जी पे डिपेंडेंट हैं, और बाकी ये तो नेचुरल वाले हैं ही। आगे हम इनको समझेंगे। ठीक है, यहाँ पर एक नोट लगा है कि all object which have temperature above absolute zero. ठीक है, मतलब कुछ ऐसे जब जब किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो या फिर minus two seventy three degree Celsius होता है तो वो ऑब्जेक्ट खुद से ऊर्जा को एमिट करने लगता है, उत्सर्जित करने लगता है। किसी भी ऊर्जा से तापमान का उत्सर्जन होने लगता है। जैसे मान लीजिए कि इसका temperature minus two seventy three degree Celsius है या एब्सोल्यूट जीरो आप इसे कह सकते हैं, तो इससे ऊर्जा, और ये तापीय ऊर्जा होगी, किस प्रकार की ऊर्जा, माइक्रोवेव या थर्मल, थर्मल ऊर्जा होगी। तो थर्मल रिमोट सेंसर्स भी हैं। थर्मल रिमोट सेंसर का मतलब क्या है कि इससे जो तापीय ऊर्जा निकल रही है उसको रिकॉर्ड कर पाएं, क्योंकि हर ऊर्जा, हर सेंसर की अपनी अलग-अलग कैपेसिटी होती है।
तो ऐसी कैपेसिटी वाले सेंसर जो इस तापीय ऊर्जा को या थर्मल एनर्जी को रिकॉर्ड कर पाते हैं, ये रात में भी पॉसिबल है, ये दिन में भी पॉसिबल है। तो इन्हें थर्मल Remote Sensing प्रोसेस और थर्मल रिमोट सेंसर कहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये एनर्जी का होना ज़रूरी है। एनर्जी की, की बातों को और आगे समझने से पहले आप ये समझिए कि एनर्जी ट्रेवल कैसे करती है। तो एनर्जी के ट्रेवल करने के, क्योंकि जब ऊर्जा सूर्य से निकल रही है तो जाहिर सी बात है पृथ्वी तक पहुंचने के लिए उसको कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है। तो एनर्जी हमेशा कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर करते ही तभी जाकर के वो दूसरे ऑब्जेक्ट तक पहुंचती है। तो एनर्जी ट्रेवल करने के लिए तीन तरीके होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। कंडक्शन हमेशा सॉलिड सरफेस पर ही काम करता है। जैसे आप ये देखिए, ये ऑब्जेक्ट है, ये गर्म हो रहा है धीरे धीरे इस आग के कांटेक्ट में आके, तो इसके एक कण से दूसरे कण, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, जब इस तरीके से एक कण से दूसरे, दूसरे से तीसरे, इस तरीके से जब एनर्जी ट्रांसफर होती है, और ये बहुत स्लो प्रोसेस होती है, तो इस प्रक्रिया को कहते हैं कंडक्शन। क्या कहते हैं? कंडक्शन। और जब एनर्जी इस तरीके से वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, जैसे हमारे एटमॉस्फेयर में मान लीजिए ये पानी है, वाटर बॉडी है, सूर्य की ऊर्जा के द्वारा ये इवेपोरेट हो गई, तो जब इवेपोरेट होने के बाद पानी लिक्विड के अंदर भी जो ऊर्जा है वो ऊर्जा पानी के भाप के साथ वर्टिकली ऊपर उठेगी, जैसे यहाँ से ये एनर्जी निकल रही है, तो लिक्विड, लिक्विड के साथ जब पानी ऊपर जा, मतलब एनर्जी भी ऊपर जाती है, तो उसे कहते हैं कन्वेक्शन मेथड। ये अपवर्ड डाउनवर्ड हो सकता है। और रेडिएशन का जो तरीका है वो मेनली वैक्यूम में, निर्वात क्षेत्र में होता है। जब दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो एक सोर्स ऑफ एनर्जी है और एक रिसीवर है, इनके बीच में कोई मीडियम नहीं है एनर्जी ट्रांसफर होने के लिए, ना लिक्विड है, ना सॉलिड है, ना गैस है, कोई मीडियम नहीं है। तो बिना किसी मीडियम के भी एनर्जी जब ट्रेवल हो पाए, ट्रेवल कर पाए, उसे रेडिएशन कहते हैं। इसीलिए सूर्य से जो ऊर्जा निकलती है उसे रेडिएशन कहते हैं कि सूर्य से ऊर्जा रेडिएशन हो रहा है या विकिरण हो रहा है। और यही जो रेडिएटेड ऊर्जा है हमारे Remote Sensing के लिए अवेलेबल रहती है ज़्यादातर, ठीक। फिर ये एनर्जी सरफेस से टकराती है और जो रिफ्लेक्टेड एनर्जी है, इस रिफ्लेक्टेड एनर्जी को रिकॉर्ड किया जाता है। क्या ये बात आप सभी को समझ में आ गई है? अब इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को ही हमें अब समझना है, ठीक है। अभी हम ये समझ गए कि ऊर्जा दो प्रकार से हो सकती है, आर्टिफिशियल, नेचुरल, और ये ऊर्जा कैसे ट्रेवल करती है। अब हम ये समझेंगे कि जो शब्द आप बार-बार समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ये क्या है, इसको समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद Electromagnetic Spectrum होगा। बात समझ गए सभी क्या करने वाले हैं अब हम? तो फटाफट से बताइए, किसी को कोई समस्या है यहाँ तक?
फिर क्लास का टाइम हो रहा है, जल्दी से बताइए, किसी को कोई प्रॉब्लम? हिंदी में इसे कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, सॉरी हिंदी में कहेंगे विद्युत चुंबकीय विकिरण, विद्युत चुंबकीय विकिरण, ठीक है। अब इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को अगर हमें समझना है तो इसे समझने के लिए हमें जेम्स क्लार्क मैक्सवेल का एक मॉडल है समझना पड़ेगा, जो उन्होंने एटीन सिक्सटीज़ के समय पर दिया था। इसमें उन्होंने बताया कि सूर्य से जो ऊर्जा निकलती है वो ऊर्जा का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है, वो किस तरीके से पृथ्वी तक पहुंचती है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जो सूर्य से ऊर्जा निकलती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होती है, मतलब उसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, एक मैग्नेटिक फील्ड होता है, जैसे आपको इस डायग्राम में भी दिखेगा। सूर्य से जब ऊर्जा निकल रही है, ये जो वर्टिकल एक्सिस पे दिख रहा है आपको, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इसी के परपेंडिकुलर या राइट एंगल पे या 90 डिग्री के कोण पे ये क्या है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, विद्युत और चुंबकीय, इसीलिए इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विद्युत चुंबकीय ऊर्जा कहते हैं। और ये इस तरफ आगे की बढ़ रही है, ये इसकी डायरेक्शन है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया आपका जो डार्क कलर से आपको दिख रहा है, और ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है जो आपको लाइट कलर से दिख रहा है। और इसी तरीके से ये ऊर्जा आगे बढ़ती है, जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, रेड कलर से इलेक्ट्रिक और ब्लू कलर से मैग्नेटिक फील्ड दिख रहा है। अब इसी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है इसके बारे में हमें थोड़ा जानकारी लेनी है। जेम्स क्लार्क मैक्सवेल, इन्होंने इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी के कॉन्सेप्ट को समझाने का प्रयास किया। इन्होंने बताया कि जो ऊर्जा है सूर्य से निकलने के बाद लाइट की स्पीड से पृथ्वी की तरफ और बाकी जो सोलर सिस्टम में ग्रह हैं उनकी तरफ बढ़ती है। हमें तो पृथ्वी के सेंस में देखना है। इसकी स्पीड आप देखिए, ये दो लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ बयानवे दशमलव चार छः किलोमीटर पर सेकंड है, जिसको हम राउंड फिगर में लगभग 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड बोल देते हैं कि इसकी स्पीड इतनी है। आप माइल्स में भी याद रख सकते हैं और इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, या फिर आप इसको 1,86,000 मील पर सेकंड भी कह सकते हैं। दो फ्लक्चुएटिंग फील्ड है इसमें, मतलब दो आगे की तरफ बढ़ते हुए, एक इलेक्ट्रिक फील्ड है और एक मैग्नेटिक फील्ड है, और इस तरीके से ये ऊर्जा आगे बढ़ रही है, ठीक है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक, इसीलिए इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। और ये दोनों फील्ड, दोनों इसके जो ऊर्जा के ऊर्जा के फील्ड हैं, ये एक दूसरे के राइट एंगल या 90 डिग्री के कोण पर होते हैं। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसे छोटे-छोटे कुछ सवाल वो पूछ लेते हैं, तो इनका आपको ध्यान रखना है। अब इसी इलेक्ट्रिक फील्ड में और मैग्नेटिक फील्ड में कुछ चीज़ें आपको छोटे-छोटे शब्द हैं जिनको ध्यान रखना है, जैसे ये वेवलेंथ क्या है, जैसे ये फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ठीक, जिनसे सवाल आपसे पूछ लेता है। तो इन्हीं को हमें समझाने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है। वेवलेंथ का मतलब क्या है, ये ओशनोग्राफी में भी आपने देखा है। वेवलेंथ का मतलब इसमें देखिए वेव्स बन रही हैं, तरंगे बन रही हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे से वेव्स जा रही हैं। तो वेव का सबसे ऊपरी बिंदु जहां पर ये मैक्सिमम गई है, इस पॉइंट को कहते हैं क्रेस्ट, लिखा हुआ है। क्या कहते हैं इस पॉइंट को? क्रेस्ट। और यही वेव जब मैक्सिमम नीचे जाती है, तो इस निचले सबसे बिंदु को कहते हैं ट्रफ। क्रेस्ट और ट्रफ, ट्रफ माने गर्त, क्रेस्ट माने सबसे उच्च बिंदु। एक क्रेस्ट ये है, एक क्रेस्ट ये है, या फिर एक क्रेस्ट ये है और एक क्रेस्ट ये है। इन दोनों क्रेस्ट के बीच में कितना डिस्टेंस है, दूरी है ना, एक पहाड़ सी आकृति यहाँ पर बन गई और एक यहाँ पर बन गई, दो बिंदु। अब एक क्रेस्ट ये और ये, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस या दूरी है, इसी को वेवलेंथ कहते हैं। Distance between successive wave peak. जो वेव की या तरंग की ऊंचाई है, तो एक ऊंचाई दूसरी ऊंचाई से कितनी दूरी है, इसी को वेवलेंथ कहा जाता है। तरंग दैर्ध्य हिंदी में कहते हैं। वेवलेंथ, वेव की लेंथ, ठीक, ये शब्द है। इसके अलावा एक शब्द होता है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब आवृत्ति, आवृत्ति कहते हैं, ठीक। मान लीजिए हमने यहाँ पर एक फिक्स पॉइंट लगा दिया मेजरमेंट करने के लिए कि पर सेकंड में या पर मिनट में, पर मिली सेकंड में कितने वेव्स यहाँ से पास हो रहे हैं। हमने सपोज किया कि एक सेकंड में हम मेजरमेंट करना चाह रहे हैं, एक सेकंड के अंदर कितने वेव्स गुजरते हैं, तो हमें कोई एक फिक्स रेफरेंस पॉइंट लगाना पड़ेगा कि हाँ यहाँ से हम मेजरमेंट कर रहे हैं। तो किसी खास पॉइंट पर एक सेकंड में कितने वेव्स गुजर जाते हैं, ये उसकी फ्रिक्वेंसी होती है। हाई फ्रिक्वेंसी मतलब ज़्यादा से ज़्यादा वेव्स गुजरेंगे, लो फ्रिक्वेंसी मतलब कम से कम इसके जो साइकिल है या वेव्स हैं वो गुजरेंगे, ठीक है। फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है number of cycle per second passing of a fixed point. Per second में कितने साइकिल्स यहाँ से गुजर रहे हैं, कितने ये वेव्स या क्रिस्ट यहाँ से गुजर रहे हैं, उसे कहते हैं फ्रिक्वेंसी, ठीक है। यही चीज़ आगे आपको समझाई गई है। वेवलेंथ का मतलब distance between two successive crest, frequency आवृत्ति का मतलब number of cycle of a wave passing a fix point of per unit of time. किसी खास समय में इसको कितना आ, ये वेव्स गुजरते हैं किसी खास पॉइंट से, उसे फ्रिक्वेंसी कहते हैं। वेवलेंथ भी ग्रीक शब्द, ग्रीक भाषा का शब्द है और इसको लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं।
ये जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, ये ये ग्रीक शब्द है, ये लैम्डा बोला जाता है इसको। लैम्डा से हम इसको प्रदर्शित करते हैं। और मेजरमेंट या डिस्टेंस को कैसे करके लिखते हैं इसकी, हम मीटर में, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, नैनोमीटर में लिख सकते हैं। प्रदर्शित करने के लिए लैम्डा का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इस तरीके से बनने वाला ये ग्रीक लेटर है। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को हम ग्रीक शब्द के नू से रिप्रेजेंट करते हैं। नू किससे? नू, नू कह रहे हैं, यह है वी के जैसा दिख रहा है, तो इसे नू कहते हैं ग्रीक भाषा में। और मेजरमेंट फ्रीक्वेंसी का हर्ट्ज में हो सकता है, किलो हर्ट्ज में हो सकता है, मेगा हर्ट्ज में हो सकता है, अभी देखेंगे। लेकिन क्या इन दोनों में कोई संबंध है, वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी में, या कोई संबंध नहीं? बिल्कुल संबंध है। तो इसी के लिए नोट लिखा है यहाँ पर, longer the wavelength lower the frequency, shorter the wavelength higher the frequency. इसको याद रखना है, स्टेटमेंट में देके अलग से पूछ लेगा। जितनी वेवलेंथ ज़्यादा होंगी फ्रीक्वेंसी उतनी कम होती है। जाहिर सी बात है, अगर आप किसी रस्सी को यहाँ से पकड़ के धीरे धीरे से इसको इसमें इस, इसको हिलाएंगे धीरे धीरे करके, तो ये उतने ज़्यादा तेज़ी से आगे नहीं बढ़ेगी। और बहुत तेज़ी से इसको आप अगर हिलाएंगे तो ये बहुत तेज़ी से रस्सी आगे बढ़ेगी। वेवलेंथ अगर बहुत दूर दूर होती है तो फ्रीक्वेंसी कम होती है। वेवलेंथ अगर पास पास है इस तरीके से तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। पर सेकंड में बहुत सारे वेव्स यहाँ से गुजर जाते हैं, और यहाँ पर पर सेकंड में देखिए कम वेव्स गुजरेंगे, तो इसीलिए कहा गया कि longer the wavelength lower the frequency, shorter the wavelength higher the frequency. और वेवलेंथ एनर्जी में भी संबंध है। जैसे आप कह सकते हैं कि अगर वेवलेंथ यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा है, फ्रीक्वेंसी कम है। अगर फ्रीक्वेंसी कम है तो एनर्जी भी कम होगी, ऊर्जा कम है, क्योंकि यहाँ पर आपने कम ऊर्जा लगाई है। वेवलेंथ कम है, फ्रीक्वेंसी हाई है, तो फिर एनर्जी भी हाई होगी। फ्रीक्वेंसी और एनर्जी में पॉजिटिव रिलेशन है, और फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ में, सॉरी एनर्जी में और फ्रीक्वेंसी में अपोजिट रिलेशन है। Longer wavelength lower frequency, shorter wavelength higher frequency. Higher frequency का मतलब हायर एनर्जी, लोअर फ्रीक्वेंसी का मतलब लोअर एनर्जी, कम एनर्जी। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। फ्रीक्वेंसी एनर्जी पॉजिटिव रिलेटेड है, धनात्मक संबंध है, और फ्रीक्वेंसी एनर्जी एक तरफ, वेवलेंथ एक तरफ, इनमें इनवर्स रिलेशन है, उल्टा संबंध है।
ठीक है, एक बढ़े तो दूसरा घटता है। बात समझ में आ गई आपको? इसके अलावा ये कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स हैं आपके सामने जिनको आपको याद रखना है, एग्जाम में एग्जैक्टली सवाल पूछ लेता है। वेवलेंथ जिसे हम लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं, इसे आप कैसे मेजरमेंट कर सकते हैं, इसकी यूनिट्स देखिए आप। किलोमीटर के लिए एक हज़ार मीटर होते हैं मीटर में, एक मीटर होते हैं सेंटीमीटर में, पॉइंट वन जीरो मीटर। अब ये एग्जाम में इस तरीके का पूछता है, दस की घात माइनस दो, दस की घात माइनस तीन मिलीमीटर के लिए। माइक्रोमीटर के, ये माइक्रोमीटर इस तरीके से लिखते हैं, दस की घात माइनस छः। फिर नैनोमीटर के लिए दस की घात माइनस नौ, फिर एंगस्ट्रॉम आ जाएगा दस की घात माइनस दस। तो ये एग्जाम के लिए ज़रूरी होता है, पूछ लेता है ऐसे। फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी को हर्ट्ज में वन साइकिल पर सेकंड, हर्ट्ज का मतलब एक साइकिल पर सेकंड गुजर रहा है। किलो हर्ट्ज का मतलब एक हज़ार साइकिल पर सेकंड गुजर रहे हैं, जिसको दस की घात तीन भी लिख सकते हैं आप। मेगा हर्ट्ज का मतलब है कि दस की घात छः साइकिल पर सेकंड गुजर रहे हैं। गीगा हर्ट्ज का मतलब है दस की घात नौ साइकिल पर सेकंड गुजर रहे हैं। तो आप इसको भी याद रखिए, इसे भी याद रखिए, ज़रूरी है, एग्जाम में सवाल डायरेक्टली पूछता है। क्या ये बात आप सभी को समझ में आ गई है? किसी को कोई समस्या? फटाफट बताइए। क्लियर है बात? समझ में आ गया सभी को यहाँ तक? ओके, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब इसके आगे का जो सेशन है वो हम कल करेंगे। यहाँ से अब हम शुरू करेंगे कि Electromagnetic Spectrum होता क्या, अब इसके बारे में डिटेल्स में समझेंगे। इसकी सारी जो डिटेल्स हैं कल की क्लास में अब की जाएंगी। ये छोटा टॉपिक नहीं है, छोटी पीडीएफ नहीं है, बड़ी पीडीएफ है, तो धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और पेड ग्रुप से रिलेटेड जो भी डिटेल्स आप देखना चाहते हैं वो ऑलरेडी बता दी गई हैं क्लासेस में। जो भी पेड ग्रुप से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत जल्द क्रैश कोर्स शुरू होने वाला है, उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye, take care सभी को, धन्यवाद।